आज हमारी बुक का नाम है भारत का स्वतंत्रता संघर्ष, प्रोफेसर विपिन चंद्र। अठारह का विद्रोह 11 मई अठारह दिल्ली की सड़कों पर सवेरा अभी उतरा भी नहीं था। ज़िंदगी की हलचल अभी शुरू नहीं हुई थी, तभी मेरठ से आए सिपाहियों का एक दस्ता यमुना पार कर शहर में पहुँचा। उन्हें सामने दिखाई दिया चुंगी का दफ्तर। उन्होंने उसमें आग लगा दी और फिर लाल किले की तरफ़ बढ़ गए। इन सिपाहियों ने एक दिन पहले की मेरठ में अपने अंग्रेज़ अफसरों का आदेश मानने से इनकार कर दिया था और उनकी हत्या कर दी थी। सिपाहियों के शहर में प्रवेश करते ही दिल्ली जैसे नींद से जागी। अच्छी खासी भीड़ इन सिपाहियों के पीछे चली। सब राजघाट पार कर लाल किले के भीतर पहुँचे। सिपाहियों का ये दस्ता यहाँ मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय से यह अपील करने आया था कि सम्राट इन सिपाहियों का नेतृत्व स्वीकार करें। हालाँकि ईस्ट इंडिया कंपनी से पेंशन पा रहे मुगल सम्राट के पास उस समय इन सिपाहियों की रहनुमाई करने के लिए बचा ही क्या था। फिर भी मुगल सम्राट का नाम इन सिपाहियों के विद्रोह को महत्व तो प्रदान कर ही सकता था। इसलिए जब सिपाहियों ने सम्राट से रहनुमाई की अपील की तो वो जरा हिचकिचाए, क्योंकि वो ये तय नहीं कर पा रहे थे कि इन सिपाहियों के इरादे वाकई में क्या हैं। और फिर क्या, वह खुद इस लायक हैं कि इस लड़ाई को प्रभावी भूमिका निभा सकें। बहरहाल सिपाहियों ने बहादुर शाह को इस बात के लिए राज़ी कर लिया और वो खुद को शहनशाह हिंदुस्तान घोषित करे। इसके बाद सिपाहियों ने दिल्ली पर कब्जा करने का अभियान शुरू किया। कंपनी के राजनीतिक एजेंट साइमन फ्रेजर समेत सैकड़ों अंग्रेज़ इस अभियान में मारे गए। सरकारी दफ्तरों पर या तो सिपाहियों ने कब्जा कर लिया या उन्हें नष्ट कर दिया। इस तरह सत्ता के केंद्र और प्रतीक के रूप में दिल्ली पर कब्जे के साथ अठारह के विद्रोह की शुरुआत हुई। विदेशी शासन को खत्म करने की दिशा में ये असफल लेकिन साहसिक प्रयास था। दिल्ली पर कब्जे और बहादुर शाह द्वितीय द्वारा खुद को हिंदुस्तान का सम्राट घोषित कर जान से कर किए जाने से इस विद्रोह को एक सकारात्मक राजनीतिक अर्थ मिला। यही नहीं, इसमें गुजरे जमाने की दिल्ली की ताकत और आन बान की याद भी लोगों के दिमाग में ताज़ा हो गई। मेरठ का विद्रोह और दिल्ली पर कब्जा तो बस एक शुरुआत थी। इसके बाद तो समूचे उत्तर भारत और पश्चिम और मध्य भारत के कुछ हिस्सों में तो सिपाहियों और नागरिकों के बीच विद्रोह की तेज लहर चल पड़ी, लेकिन दक्षिण भारत इन सबसे बिल्कुल अलग अलग रहा। पंजाब और बंगाल पर इसका असर मामूली रहा। बहरहाल कंपनी के दो लाख बत्तीस हज़ार दो सौ चौबीस सिपाहियों में से करीब आधे सिपाहियों ने अपनी रेजिमेंटों को छोड़ दिया और सेना के इस आदर्श को फूंक मारकर उड़ा दिया, जिसे वर्षों के प्रशिक्षण और अनुशासन के ज़रिए उन्हें सिखाया गया था।
यूँ मेरठ विद्रोह से के पहले से कई सी छावनियों में असंतोष की चिंगारियाँ सुलगती रही थीं। बरहनपुर की उन्नीसवीं नेटिव इन्फेंट्री ने नए किस्म की एनफील्ड राइफल का इस्तेमाल शुरू करने से इनकार कर दिया था। नतीजा ये हुआ कि इस रेजिमेंट को मार्च को भंग कर दिया गया। चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री का जवान मंगल पांडे तो इससे भी एक कदम और आगे बढ़ गया और उसे अपने सर्जेंट मेजर पर गोली चला दी। उसे पकड़ लिया गया और फांसी दे दी गई। इस रेजिमेंट को भी भंग कर दिया गया। सातवीं अवध रेजिमेंट के जवानों ने भी अपने अफसरों के आदेश मानने से इनकार कर दिए। दिल्ली पर कब्जे के एक महीने के भीतर विद्रोह लगभग सभी बड़े केंद्रों, कानपुर, लखनऊ, बनारस, इलाहाबाद, बरेली, जगदीशपुर और झांसी तक फैल गया। इन सब जगहों पर लोगों में अंग्रेज़ों के खिलाफ गहरी नफरत थी। विद्रोहियों ने हर जगह अंग्रेज़ प्रशासन के पाँव उखाड़ दिए। चूँकि विद्रोही सिपाहियों के पास अपना कोई नेता नहीं था, इसलिए उन्होंने स्थानीय सामंतों, नवाबों और राजाओं को अपने साथ मिला लिया और उन्हें नेतृत्व की ज़िम्मेदारी सौंपी। ये लोग भी ब्रिटिश हुकूमत के हाथों कभी न कभी सताए जा चुके थे, इसलिए उनमें असंतोष तो था ही, वे विद्रोह सिपाहियों के साथ आ गए। कानपुर में अंतिम मेरठ पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहब को विद्रोहियों ने अपनी कमान सौंपी। अंग्रेज़ों ने नाना साहब के उत्तराधिकारी नहीं माना था और उन्हें पूना से निर्वासित कर दिया था, इसीलिए वो उस समय कानपुर में रह रहे थे। लखनऊ में बेगम हज़रत महल ने नेतृत्व संभाला, जहाँ अपदस्थ नवाब के प्रति लोगों में गहरी सहानुभूति थी। हज़रत महल के बेटे बिरजिस कादिर ने भी वहाँ खुद को नवाब घोषित कर दिया और अपनी प्रशासन स्थापित किया। सारे महत्वपूर्ण पदों पर मुसलमान और हिंदुओं को नियुक्त किया गया। बरेली से रूह, में रुहेलखंड के भूतपूर्व शासक के उत्तराधिकारी खान बहादुर ने रहनुमाई की। हालाँकि ब्रिटिश पेंशन पर गुजर बसर कर रहे खान बहादुर ने शुरू में इसमें कोई दिलचस्पी नहीं ली। सच तो यह है कि शुरू में उन्होंने कमिश्नर को विद्रोहियों की गतिविधियों के बारे में चेतावनी दी थी, लेकिन विद्रोह की लहर के फैलते ही उन्होंने खुद प्रशासन संभाल लिया और करीब चालीस हज़ार सैनिकों को संगठित कर अपनी मज़बूत सेना बनाई और अंग्रेज़ों का कड़ा मुकाबला किया। बिहार में जगदीश जगदीशपुर के जमींदार कुंवर सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व किया। सत्तर साल की उम्र में जमींदार कुंवर सिंह को अंग्रेज़ों ने दिवालियेपन की कगार पर पहुँचा दिया था, इसलिए वो भीतर ही भीतर अंग्रेज़ों के दुश्मन हो गए थे। अंग्रेज़ों ने उनकी सारी संपत्ति छीन ली थी और इसे लौटाने की उनकी बार बार की गई अपीलों को अंग्रेज़ों ने कोई असर नहीं लिया था। हालाँकि उन्होंने खुद किसी विद्रोह की योजना नहीं बनाई थी, लेकिन जैसे ही विद्रोही सिपाहियों का दस्ता दिनारपुर से आया, आरा पहुँचा, कुंवर सिंह उसके साथ हो लिए। रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी में सिपाहियों की कमान संभाली। लॉर्ड डलहौजी ने उनके दत्तक पुत्र को उनके पति का उत्तराधिकारी मानने से इनकार कर दिया था और विलय की नीति डॉक्ट्राइन ऑफ़ लैप्स के तहत उनके राज्य को छीन लिया था। इस फैसले को बदलवाने के लिए रानी ने हर बड़े अफसर पर का दरवाज़ा खटखटाया बार बार अपीलें की, पर उनकी बात नहीं सुनी गई। उन्होंने विद्रोह के इस मौके पर अंग्रेज़ों के साथ बातचीत फिर शुरू करने की कोशिश की थी, कि अगर उनकी मांगे मंजूर कर ली जाएँ तो अंग्रेज़ों के साथ होंगी और इस तरह झांसी की तरफ़ से अंग्रेज़ों को कोई खतरा नहीं होगा। लेकिन अंग्रेज़ अफसरों ने उनके साथ दुश्मनी जैसा बर्ताव किया। रानी लक्ष्मीबाई ने सिपाहियों का नेतृत्व स्वीकार किया। मार्च अठारह में उनके मैदान संभालने के बाद झांसी ने केंद्रों को बहुत बड़ी टक्कर दी। सॉरी, झांसी ने अंग्रेज़ों को बहुत बड़ी टक्कर दी। उस पर काबू पाना अंग्रेज़ों के लिए वाकई बहुत दुरूह साबित हुआ। विद्रोह की यह लहर सिर्फ़ बड़े केंद्रों तक ही सीमित नहीं थी। बंगाल के करीब सभी सैनिक छावनियों और बम्बई की, मुंबई की भी कुछ छावनियों को इसने अपनी लपेट में ले लिया। सिर्फ़ मद्रास अछूता रहा। वहाँ सैनिक अपने अंग्रेज़ अफसर के प्रति निष्ठावान बने रहे। यहाँ सवाल उठता है कि कंपनी बहादुर की नौकरी में लगे सिपाहियों ने आर्थिक अस्थायित्व और सामाजिक प्रतिष्ठा को ठोकर मारकर विद्रोह क्यों किया? सारी सुविधाओं को त्याग कर सिपाहियों ने अनिश्चित भविष्य का खतरा क्यों मोल लिया? दिल्ली में सिपाहियों ने जो मनादी की थी, वह इस सवाल का जवाब देती है। सब जानते हैं कि अंग्रेज़ों ने इन दिनों क्या गंदे तरीके अपनाए। पहले तो उन्होंने सारी हिंदुस्तानी सेना का धर्म नष्ट कर दिया और फिर लोगों को अनिवार्य रूप से ईसाई बनाने को मजबूर किया। इसलिए हम पूरी तरह अपने धर्म पर कायम रहते हुए लोगों के साथ एकजुट हुए हैं और हमने इस किसी मलेच को जीवित नहीं छोड़ा है और इस बुनियाद पर हमने दिल्ली का शासन फिर से स्थापित किया है। कंपनी की सैनिक छावनियों में कई ऐसी सेवा शर्तें थीं जिनमें मुख्यतः उत्तर दक्षिण प्रांतों और अवध, वर्तमान उत्तर प्रदेश हुआ, से आने वाली ऊँची जाति के हिंदू सिपाही के धार्मिक विश्वासों और पूर्वाग्रहों को ठेस पहुँचती थी। शुरू में तो अंग्रेज़ प्रशासन ने सिपाहियों की बात पर ध्यान दिया और उनकी आपत्तियों को स्वीकार किया। ऐसी व्यवस्था की गई कि सिपाही अपने धर्म और जाति की मान्यताओं और रिवाजों के तहत रह सके। लेकिन जैसे जैसे सेना की जिम्मेदारियाँ बढ़ती गईं, न सिर्फ़ देश के कई हिस्सों में, बल्कि विदेश से में भी भारतीय सिपाहियों को भेजा जाने लगा तो धार्मिक मान्यताओं के तहत उन्हें सुविधाएँ दे पाना संभव नहीं रहा। फिर एक रेजिमेंट के भीतर कई अलग अलग जातियों की मौजूदगी और जाति भेद की भावना निश्चित ही सैनिक दृष्टि से कोई फ़ायदे की स्थिति नहीं थी। इसलिए प्रशासन ने सबसे आसान रास्ता सोचा, ब्राह्मणों की भर्ती ही न की जाए, लेकिन यह कोशिश सफल नहीं हुई। उन्नीसवीं सदी के मध्य में बंगाल सेना में ऊँची जातियों का ही वर्चस्व रहा। धार्मिक विरोध सबसे पहले 1824 में उभरा, जब बैरकपुर की सैतालीस रेजिमेंट को बर्मा जाने का आदेश दिया गया। हिंदुओं के लिए तब समुद्र पार करने का मतलब था उनका धर्म नष्ट होना, इसलिए सिपाहियों ने इनकार कर दिया। आदेश का विरोध करने वाले सिपाहियों को फांसी चढ़ा दिया गया और रेजिमेंट भंग कर दी गई। अफगान युद्ध के दौरान तो भारतीय सिपाहियों की धार्मिक मान्यताओं को गहरी ठेस पहुँची। युद्ध के दौरान सिपाहियों को कैसा भी और कुछ भी खाने पर मजबूर किया जाता था। नतीजा ये हुआ कि सिपाहियों के गाँव घर के लोगों में यह भावना बैठ गई कि सिपाही धार्मिक मान्यताओं का पालन नहीं कर सकते, इसलिए युद्ध के बाद सिपाहियों के घर लौटने पर बिरादरी से वापस लौटना उनके लिए मुश्किल हो गया। सीताराम राम नाम का एक सिपाही जब अफ़गानिस्तान से लौटा तो न सिर्फ़ उसे अपने गाँव बल्कि अपने बैरक में भी जात बाहर घोषित किया गया था। इस तरह कंपनी की नौकरी में होने की इज़्ज़त इससे समाज में जगह नहीं दिला सकी। धर्म और जाति कहीं ज़्यादा ताकतवर साबित हुई। अफवाह उड़ी कि सरकार पिछले छिपे तौर पर धर्म परिवर्तन को बढ़ावा दे रही है, ईसाई बनाने के लिए प्रोत्साहन दे रही है। इस अफवाह से सिपाही और भड़क उठे। सरकार और ईसाई मिशनरियों के आपसी रिश्ते ने अफवाह को और भी बल दिया। कुछ छावनियों में भी मिशनरियों को धर्म प्रचार की पूरी छूट दी गई। इसके अलावा आटे में हड्डी का चूरा मिलाने की खबर और नई एनफील्ड राइफल के प्रयोग ने सरकार के प्रति और संदेह पैदा कर दिया। नई एनफील्ड में प्रयोग कर होने वाली कारतूस को राइफल में भरने से पहले दांतों से खींच कर खोलना पड़ता था। इसमें जो ग्रीस लगी होती थी वो गाय और सुअर की चर्बी से बनती थी। सिपाहियों और धार्मिक भावनाओं को इससे ठेस पहुँची। उन्हें लगा कि उनका धर्म खतरे में है, लेकिन उनके क्षोभ का कारण केवल आहत धार्मिक भावना ही नहीं थी। वे खराब सेवा शर्तों के कारण भी क्षुब्ध थे। वेतन बहुत कम थी, ज़िंदगी ना रखिए। पैदल सेना के सिपाही को सात रुपये मिलते थे और घुड़सवार सेना के सिपाही को सत्ताईस रुपये। लेकिन इसी में से उसे अपनी वर्दी, भोजन इत्यादि पर खर्च भी करना पड़ता था। समूचे खर्चे के बाद बमुश्किल एक या दो रुपये बचते थे। इसके अलावा उन्हें हमेशा ये महसूस होता था कि वे समान वेतन भोगी अपने अंग्रेज़ी साथी का सहायक बनकर रह गए हैं। हर कदम पर उसे लगता था कि गोरे काले का भेद किया जा रहा है। पदोन्नति और अधिकार दोनों मामलों में उनके साथ भेदभाव किया जाता था। टी आर होम्स ने लिखा है, सिपाही जानता था कि वो चाहे जितनी कर्तव्यनिष्ठा दिखाए, चाहे जितना बहादुर सैनिक बन जाए, उसे अंग्रेज़ सैनिक के बराबर वेतन कभी नहीं मिलेगा। तीस वर्ष की कर्तव्यनिष्ठ सेवा भी उसे सदैव अंग्रेज़ अफसर का मातहत होने से बचा नहीं सकेगी। वास्तव में ये सिपाही सैनिक वर्दी में किसान थे, जो अब तक गाँव की मिट्टी से जुड़े थे। एक सैनिक अधिकारी ने डलहौजी को संभावित खतरे के बारे में चेतावनी दे दी थी। हमारी सेना देश के किसानों के बीच से बनी है। किसान के कुछ अधिकार हैं। यदि इन अधिकारों का हनन हुआ तो हम ज़्यादा दिनों तक सेना पर भरोसा नहीं कर सकेंगे। यदि आप भारतीय जनता की संस्थाओं पर कुठाराघात करेंगे तो सेना भारतीय जनता की हमदर्द हो जाएगी, क्योंकि वो इसी के बीच से बनी है। किसी भी व्यक्ति के अधिकारों के हनन का मतलब है किसी न किसी सैनिक के अधिकार का हनन, क्योंकि हर सैनिक किसी न किसी का या तो बाप है, या बेटा, या भाई, या दूर का रिश्तेदार। वास्तव में उस समय अवध में शायद ही कोई ऐसा परिवार रहा हो जिसका कोई सदस्य सेना में ना रहा हो। केवल अवध के ही पचहत्तर हज़ार सैनिक सेना में थे। कोई भी घटना इन्हें तत्काल प्रभावित करती थी। नए भू राजस्व कानून ने किसानों को, सैनिकों को बहुत प्रभावित किया था।
इसके खिलाफ केवल सैनिकों की ओर से पंद्रह हज़ार अर्जियाँ दायर की गई थीं। दिल्ली के विद्रोहियों का घोषणा पत्र इस बात का सबूत था कि सिपाही अंग्रेज़ी शासन के दमन के प्रति सचेत हो गए थे। इस प्रकार सेना अपने आप में ही अंग्रेज़ी हुकूमत के खिलाफ विद्रोह का पर्याय हो गई थी। यह सब इसलिए हुआ क्योंकि सैनिक किसी न किसी तरह आम जनता से जुड़े थे। ग्रामीण जनता के बीच अंग्रेज़ी हुकूमत के खिलाफ जो विद्रोही काम कर रहे थे, उन्होंने सैनिक विद्रोही सिपाहियों का समर्थन किया, विशेषकर उत्तर पश्चिम प्रांतों और अवध में। बंगाल आर्मी में ज़्यादातर सैनिक इन्हीं क्षेत्रों के भर्ती किए जाते थे। केवल मुजफ्फरनगर और सहारनपुर को छोड़कर बाकी सारे स्थानों पर सिपाहियों के विद्रोह के साथ साथ नागरिकों का भी विद्रोह शुरू हो गया। सिपाहियों के विद्रोह ने ग्रामीणों को कुछ हद तक सरकारी भय से मुक्ति दिलाई और संगठित विद्रोह सड़कों पर आ गया। सरकारी इमारतें फूंक दी गईं, खजाना लूटा गया, बैरकें तोड़ी गईं, हथियार लूटे गए और जेल के फाटक खोल दिए गए। ग्रामीणों के बीच सैनिक हुकूमत, अंग्रेज़ी हुकूमत के खिलाफ विद्रोह का शंखानंद करने वाले विद्रोही नेताओं का असर समाज के हर तबके पर पड़ा। किसान, दस्तकार, धर्मगुरु, नौकरी पेशा, दुकानदार, हर कोई इस विद्रोह में शामिल हो गया और सिपाहियों का विद्रोह आम जनता का विद्रोह बन गया। अंग्रेज़ी हुकूमत की दमनकारी नीतियों के खिलाफ एक संगठित आवाज़ थी यह बगावत। लगान के बोझ से किसान पस्त था, वो कर्ज पर कर्ज लेता जा रहा था। ईस्ट इंडिया कंपनी का एक ही मकसद था, ज़्यादा से ज़्यादा कर वसूलना। बतौर उदाहरण 1812 ईस्वी में बरेली में कर उगाही का काम 10 महीने में पूरा कर लिया गया। यह एक रिकॉर्ड था। कर की दर बढ़ा दी गई थी, जिससे चौदह लाख तिहत्तर हज़ार एक सौ अट्ठासी रुपये ज़्यादा वसूल लिए गए। सरकार ने कर उगाहने वाले अफसरों को बधाई दी। सरकार ने ये नहीं सोचा कि इतना अधिक पैसा इतने कम समय में कैसे वसूला गया। ज़ाहिर सी बात है कि अफसरों ने कर वसूलने के लिए जनता पर बेइंतहा जुल्म ढाए होंगे। उससे भी डंडे के बल पर पैसा वसूला गया होगा, जिनके पास खाने को भी कुछ नहीं था। एक कलेक्टर ने कई बार सरकार को लिखा कि वो अपने इलाके से वसूली नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ सिवाय घास और कोई फ़सल नहीं उगती। सरकार का निर्देश आया, घास अच्छी चीज़ है, उसी से बिकी, उसी को बिक्री करवा के टैक्स वसूलिए। सिर्फ़ गरीब किसान ही परेशान नहीं थे, सामंत भी अंग्रेज़ी हुकूमत से दुखी थे। विद्रोह के मुख्य केंद्र अवध में तालुकादारों के सारे अधिकार छीन लिए गए थे। लगभग इक्कीस हज़ार तालुकादारों की जागीर छीन ली गई। इन तालुकादारों के पास आय का कोई साधन नहीं था, काम कर नहीं सकते थे, भीख मांगने में शर्म आती थी। मजबूरन इन्होंने भी सिपाहियों के विद्रोह का समर्थन किया, उसमें शामिल हो लिए। इन्हें उम्मीद थी कि शायद फिर उन्हें उनकी जागीर मिल जाए। अंग्रेज़ हुकूमत ने शिल्पकारों और दस्तकारों का भी दमन किया। ईस्ट इंडिया कंपनी के राज ने भारतीय दस्तकारी और शिल्प के प्रति उपेक्षा का रवैया अपनाया।
जो थोड़ी बहुत छूट दी, वो भी इसलिए कि भारतीय दस्तकार वही बनाए जो अंग्रेज़ चाहते हैं। दुनिया में अपनी कला के लिए मशहूर भारतीय दस्तकार और शिल्पकार भूखे मरने लगे, रोज़गार तलाशने लगे, पर रोज़गार था कहाँ? जिस तेज़ी के साथ दस्तकारी खत्म हुई, उसी तेज़ी के साथ औद्योगिक विकास नहीं हुआ। दूसरी ओर एकाधिकारवादी अंग्रेज़ शासन को इशारे पर अंग्रेज़ अफसरों ने जिस तरह सामाजिक धार्मिक परंपराओं, मान्यताओं पर कुठाराघात करना शुरू किया, उससे परंपरावादी हिंदू और मुसलमानों को आघात पहुँचा। उन्हें लगा कि सामाजिक परिवर्तन के नाम पर कानून बनाकर अंग्रेज़ उनके धर्म और संस्कृति को नष्ट करना चाहते हैं। उन्हें लगा कि ईसाई मिशनरी उन्हें अपने जाल में फंसाते जा रहे हैं। इस प्रकार परंपरावादी और कट्टरपंथी हिंदू मुसलमान भी अंग्रेज़ी हुकूमत के खिलाफ हो गए। विद्रोह के अनेक घोषणा पत्रों, मनादियों में धर्म और संस्कृतियों पर संस्कृतियों पर हमले की आशंका का ज़िक्र है। इस तरह सिपाहियों ने विद्रोह की कसमता, कसमसाती जनता को विद्रोह के संगम से उपजा अठारह का आंदोलन समूची जनता का अप्रत्याशित विद्रोह। सवाल उठता है कि क्या यह सुनियोजित सुनियोजित विद्रोह था या एकाएक भड़का विद्रोह? इसे सुनियोजित इसलिए नहीं कहा जा सकता क्योंकि इसके ठोस सबूत नहीं मिलते। नेताओं के काम करने का जो ढंग था, उससे लगता था कि उन्होंने पहले से कोई योजना बनाई थी। हो सकता है, उससे लगता नहीं था कि उन्होंने पहले से कोई योजना बनाई थी। हो सकता है कि योजना बनाने की बात सोची गई हो, पर कोई उसे अंतिम रूप दिया गया हो ऐसा नहीं लगता। सिपाही जब मेरठ से दिल्ली पहुँचे तो बहादुर शाह चकित रह गए। उन्होंने आगरा में लेफ्टिनेंट गवर्नर को फ़ौरन सूचना दी। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई भी खबर पाकर विद्रोहियों के साथ हो गई। फैजाबाद के नाना साहब और मौलवी अहमद शाह ने सिपाहियों को विद्रोह के लिए उकसाया था या नहीं, अभी तक इस बारे में कोई ठोस प्रमाण नहीं मिल सका है। इन दोनों ने विभिन्न छावनियों से गुप्त संपर्क बना लिए। इस बारे में भी कोई ठोस प्रमाण नहीं मिला है। इसी तरह चपाती और कमल के फूल के माध्यम से संदेश पहुँचाने की बात भी संदेहास्पद है। इसका कोई प्रमाण नहीं मिलता। हाँ ये बात सच है कि मेरठ की घटना के एक महीने के भीतर ही विद्रोह की चिंगारी दूर दूर तक फैल गई। विद्रोह के पूर्व किसी प्रकार की योजना का संगठन का भले ही अभाव रहा हो, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि विद्रोह शुरू होते ही विद्रोहियों ने संगठन बनाने की कोशिश शुरू कर दी। दिल्ली पर कब्जा होते ही आसपास के सभी राज्यों, राजस्थान के इलाक शासकों को एक चिट्ठी भेजकर उनके समर्थन की कामना की गई और उन्हें हिस्सा लेने के लिए आमंत्रित किया गया। दिल्ली में एक प्रशासनिक अधिकरण बनाया गया, जिसके जिम्मे राज्य के सभी काम थे। इस अधिकरण के दस सदस्य थे, छह सेना से और चार नागरिक विभागों से। सारे निर्णय बहुमत में से लिए जाते थे। अधिकरण सम्राट का नाम पर राजकाज का संचालन करता था। एक ब्रिटिश अधिकारी ने लिखा, दिल्ली की सरकार का स्वरूप कुछ कुछ सेनाशाही की तरह का है। साम्राज्य सम्राट सर्वोच्च था और संवैधानिक सम्राट की तरह ही उसका सम्मान किया जाता था। लेकिन संसद के स्थान पर सैनिकों की एक परिषद थी, जिसमें सत्ता निहित थी, लेकिन वह उसका सैनिक भंडार कमांडर नहीं था। इसी तरह दूसरे केंद्रों में भी संगठन बनाने का प्रयत्न किया गया। सभी विद्रोही नेता बहादुर शाह को सम्राट मानते थे। उन्हीं के नाम पर सिक्के ढाले गए और उन्हीं के नाम पर आदेश भी जारी किए जाते थे। बरेली में खान बहादुर खान मुगल सम्राट के नाम पर प्रशासन चला रहे थे। यहाँ भी अर्थ, यह भी अर्थपूर्ण है कि विद्रोही चाहे मेरठ में हो, कानपुर में या झांसी में, उनकी पहली प्रतिक्रिया दिल्ली जाने की ही होती थी। हाथ आई हुई ताकत को बनाए रखने के लिए संगठन तथा राजनीतिक संस्था का गठन करने का ज़रूरत निश्चित रूप से महसूस किया जा रहा था। ब्रिटिश प्रत्याक्रमण के सामने शुरू के धुंधले विचारों को परिष्कृत करने का कोई अवसर नहीं था। एक साल से ज़्यादा समय तक विद्रोहियों ने भारी कठिनाइयों के बावजूद अपना संघर्ष वीरतापूर्वक जारी रखा। नए हथियार और गोला बारूद हासिल करने का उनके पास कोई स्रोत नहीं था। ब्रिटिश हथियार खाने में उन्होंने जिन चीज़ों पर कब्जा कर लिया था, वे बहुत दूर तक उनका साथ नहीं दे सकते थे और उनका सामना एक ऐसे शत्रु से था जिनके पास अधिक आधुनिकतम शस्त्रास्त्र थे। इसके अलावा उनके पास कोई तेज संचार व्यवस्था नहीं थी। फलस्वरूप एक दूसरे के कार्यकलाप का संयोजन संभव नहीं था। वे अपने हमवतनों की शक्ति और कमजोरियों से नावाकिफ थे, जिसका नतीजा ये होता कि मुसीबत के समय एक दूसरे की मदद नहीं कर पाते, सबको अपनी लड़ाई अकेले ही लड़नी पड़ती थी। यद्यपि ब्रिटिश विद्रोहियों के जनसाधारण की सहानुभूति मिल रही थी, लेकिन पूरा देश उनके साथ नहीं था। व्यापारी, पढ़े लिखे लोग और भारतीय शासक और केवल उनके असंपृक्त थे, बल्कि अंग्रेजियों की सक्रिय मदद कर रहे थे। व्यापारियों और शिक्षित वर्ग ने कलकत्ता और मुंबई में सभाएँ कर अंग्रेज़ों की सफलता के लिए प्रार्थना की थी। कुछ अपवादों को छोड़कर अधिकांश भारतीय शासकों ने अपने भविष्य की सुरक्षा अंग्रेज़ों के साथ होने में देखी थी। आदमियों तथा राज समा, साज सामान से उनकी मदद की थी। यदि यही मदद सिपाहियों को मिली होती तो शायद किस्सा कुछ और ही होता। करीब करीब आधे भारतीय सिपाहियों ने न केवल विद्रोह नहीं किया, बल्कि अपने ही देशवासियों के खिलाफ लड़ाई की। पाँच दस्तों की मदद से, जिनमें सत्रह सौ ब्रिटिश सैनिक थे और बत्तीस सौ भारतीय, दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लिया गया। कश्मीरी गेट को उड़ाने के काम को अंजाम दिया गया। छह ब्रिटिश अफसर और चौबीस भारतीयों ने, जिसमें दस पंजाबी थे और शेष आगरा तथा अवध के थे। सच तो ये है कि झांसी की रानी कुंवर सिंह और मौलवी अहमदुल्ला जैसे कुछ सम्माननीय अपवादों को छोड़कर विद्रोहियों को अपने नेताओं से कोई खास मदद नहीं मिली। इनमें से अधिकांश इस विद्रोही के, विद्रोह के महत्व को समझ नहीं पाए, अवसर के अनुकूल खड़े नहीं हो सके। बहादुर शाह और जीनत महल को सिपाहियों पर भरोसा नहीं था और अपनी सुरक्षा के लिए ब्रिटिश अधिकारियों से बातचीत चला रहे थे। ज़्यादातर तालुकदारों को महज अपने हितों से मतलब था और मानसिंह जैसे कुछ लोगों ने तो परिस्थिति की मांग के अनुसार कई कई बार अपनी वफादारी बदली। जो चीज़ विद्रोहियों के एक सूत्र में जोड़ती थी, वो थी विदेशी हुकूमत के प्रति घृणा। लेकिन इसके पास तो कोई राजनीतिक दृष्टि भी थी और न भविष्य का कोई साफ़ नक्शा। वे सब अपने अतीत के कैदी थे और मूलतः अपने विशेष अधिकारों की प्राप्ति के लिए लड़ रहे थे। फलस्वरूप एक नई राजनीतिक व्यवस्था कायम करने की क्षमता उनमें नहीं थी। ऐसी स्थिति में यह आश्चर्यजनक नहीं है कि क्रांतिकारी नेतृत्व नहीं दे सके। जॉन लॉरेंस ने ठीक ही टिप्पणी की है, अगर उनमें से एक भी योग्य नेता निकला होता तो हम सदा के लिए हार जाते। ये होना नहीं था। फिर भी विद्रोहियों ने अनुकरणीय साहस, समर्पण और प्रतिबद्धता का परिचय दिया। हज़ारों लोगों ने अपने प्रति आदर्श के, अपने प्रिय आदर्श के लिए लड़ते हुए इज़्ज़त से जान दी। बहरहाल सिर्फ़ वीरता ही नहीं, इनसे कहीं अधिक शक्तिशाली ब्रिटिश फौज का प्रत्याक्रमण झेलने के लिए काफ़ी नहीं था। सबसे पहले दिल्ली का पतन हुआ 20 सितंबर अठारह को। एक लंबी और घमासान लड़ाई के बाद हुमायूं के मकबरे में शरण लिए हुए बहादुर शाह को पकड़ लिया गया। उन पर मुकदमा चलाया गया और फिर बर्मा भेज दिया गया। चूँकि दिल्ली की विद्रोहियों की एकमात्र आशा थी, इसलिए उससे, उस पर अंग्रेज़ों का कब्जा होते ही विद्रोहियों की रीढ़ टूट गई। ब्रिटिश सैनिक सत्ता ने एक के बाद एक सभी केंद्रों पर कब्जा करना शुरू किया। झांसी की रानी मर्दानगी के साथ अंत तक अपने लक्ष्य पर अटल रही और युद्ध क्षेत्र में लड़ते हुए 17 जून अठारह को उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। जनरल ह्यूग्रोज ने जिनसे, जिसने उन्हें पराजित किया, अपने दुर्जेय शत्रु के बारे में लिखा है कि यहाँ एक औरत सोई हुई है जो विद्रोहियों में एकमात्र मर्द थी। नाना साहब ने समर्पण करने से इनकार कर दिया। वे अठारह सौ उनसठ के शुरू में नेपाल चले गए। उन्हें ये आशा थी कि वे फिर संघर्ष छेड़ सकेंगे। कुंवर सिंह ने अपनी पकी हुई उम्र के बावजूद काफ़ी फुर्ती दिखाई और अंग्रेज़, अंत तक अंग्रेज़ों को पता नहीं लगने दिया कि वे कहाँ हैं। उनकी मृत्यु 9 मई अठारह को हो गई। तात्या टोपे ने अपनी इकाई के साथ अप्रैल अठारह सौ उनसठ तक गुरिल्ला लड़ाई सफलतापूर्वक जारी रखी, लेकिन एक जमींदार ने उनके साथ धोखा किया और अंग्रेज़ों ने उन्हें मौत के घाट उतार दिया। तो इस तरह उस समय सबसे बड़ी चुनौती का अंत हुआ, जो ब्रिटिश साम्राज्यवाद को भारत में झेलनी पड़ी। चूँकि विद्रोहियों को सफलता नहीं मिली, इसलिए उनके बारे में सिर्फ़ अनुमान ही किया जा सकता है कि अगर वे सफल हो जाते तो इतिहास की दिशा क्या होती? क्या होता यदि उन्होंने इतिहास की धारा को विपरीत दिशा में मोड़ दिया होता और पुरानी सामंती व्यवस्था को एक नई ताकत के साथ पुनः स्थापित किया होता? यहाँ इस विचार, इस पर विचार करने की ज़रूरत नहीं। हालाँकि इतना तो कहा ही जा सकता है कि उनकी तमाम सीमाओं और दुर्बलताओं के बावजूद उनके सामने एकमात्र विकल्प यही नहीं था। विदेशी शासन से राष्ट्र को मुक्त कराने की उनकी कोशिश एक देशभक्तिपूर्ण और इसलिए प्रगतिशील कार्रवाई थी। यदि किसी ऐतिहासिक घटना या महत्व उसकी तात्कालिक उपलब्धियों तक सीमित नहीं होती तो अठारह सत्तावन का विद्रोह भी महज एक ऐतिहासिक ट्रेजेडी नहीं थी। अपनी विफलता में भी इसमें एक महान उद्देश्य की पूर्ति की। यह उस राष्ट्रीय मुक्ति आंदोलन का प्रेरणा स्रोत बन गया, जिससे यह हासिल कर दिखाया जो विद्रोह हासिल नहीं कर सका। दूसरा चैप्टर, नागरिक और आदिवासी विद्रोह। विदेशी शासन के खिलाफ भारत के परंपरागत संघर्ष की सबसे नाटकीय परिणति अठारह सत्तावन के विद्रोह के रूप में हुई। लेकिन यह विद्रोह कोई अचानक आया उबाल नहीं था, बल्कि यह जनता के उस संघर्ष की पराकाष्ठा थी जो सत्रह सौ सत्तावन में ब्रिटिश राज की शुरुआत के बाद से ही सुगबुगाने लगा था और यही सुगबुगाहट धीरे धीरे फैलती बढ़ती गई थी। भारत में भारत में ब्रिटिश राज की स्थापना भी महज एक घटना नहीं थी, बल्कि ये भारतीय अर्थव्यवस्था और समाज के औपनिवेशीकरण और धीरे धीरे उसको दबाए रहने की लंबी प्रक्रिया का नतीजा थी। इस प्रक्रिया ने हर स्तर पर भारतीय समाज में असंतोष और क्षोभ को जन्म दिया था, जिसके कारण अंग्रेज़ों को लगातार छिटपुट प्रतिरोधों का सामना भी करना पड़ा। जनता के प्रतिरोध को हम छोटे छोटे तौर पर तीन रूपों में बांट सकते हैं, नागरिक विद्रोह, आदिवासी विद्रोह और किसान आंदोलन। नागरिक विद्रोह। ब्रिटिश राज के शुरू के सौ सालों में नागरिक विद्रोह का सिलसिला लगातार चलता रहा। सत्ताच्युत राजाओं और नवाबों या उनके उत्तराधिकारी या फिर अपनी जायदाद से बेदखल कर दिए गए जमींदारों, भूस्वामियों, पॉलीगारों, दक्षिण भारत के वे जमींदार जो हथियारबंद दस्ते रखते थे उन्हें पॉलीगार कहते हैं, द्वारा इन विद्रोहों का नेतृत्व किया जाता था। कभी कभी अंग्रेज़ द्वारा जीती गई रियासतों के बड़े अधिकारी और दरबारी भी इन विद्रोहों का नेतृत्व करते थे। इन विद्रोहों को जनाधार और शक्ति हमेशा शोषित किसानों, दस्तकारों और राजाओं और नवाबों की विघटित सेनाओं के सिपाहियों से मिलती थी। वे स्थानीय विद्रोह आमतौर पर किसी खास मुद्दे और स्थानीय असंतोष के कारण उपजते थे। हालाँकि इनका दायरा सीमित हुआ करता था, लेकिन प्राय इन विद्रोहों में सैकड़ों से लेकर हजारों तक शस्त्रास्त्र विद्रोही शामिल हुआ करते थे। दरअसल ब्रिटिश राज द्वारा अर्थव्यवस्था, प्रशासन और भू राजस्व प्रणाली में जिस तेजी से परिवर्तन किए गए थे, उससे इन विद्रोहों ने जन्म लिया।
ब्रिटिश राज द्वारा किए गए इन परिवर्तनों ने भारत के कृषक समाज में उथल पुथल कर दी थी, जिससे बड़े पैमाने पर लोगों को तकलीफें झेलनी पड़ी। ज़्यादा से ज़्यादा लगान वसूलने, उनकी दरें बढ़ाते रहने की ब्रिटिश राज की औपनिवेशिक नीति ने गाँव में ज़बरदस्त असंतोष भड़काया। उदाहरण के लिए बंगाल में तीस साल के भीतर ही लगान की दरें मुगल काल की दरों के मुकाबले दोगुनी बढ़ा दी गई थी। जैसे जैसे और जहाँ जहाँ ब्रिटिश राज फैला वहाँ वहाँ लगान की दरें इसी तरह बेतहाशा बढ़ती रहीं। लेकिन अंग्रेज़ों ने इस बढ़ी हुई राजस्व प्राप्ति का एक भी पैसा गाँव के विकास और कल्याणकारी कार्यों के लिए खर्च नहीं किया। ब्रिटिश राज की इस नीति के कारण हज़ारों ज़मींदारों और पॉलीगारों को अपनी ज़मीन और उससे मिलने वाले राजस्व से हाथ धोना पड़ा, क्योंकि या तो ब्रिटिश राज ने लगान वसूली का अधिकार ही उनसे छीन लिया या फिर आसमान छूती दरों के हिसाब से लगान न चुका पाने के कारण उन्हें मजबूर होकर ज़मीन के अपने अधिकार बेचने पड़े।